हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं बहुती टेस्टी मिल्क केक इसके लिए सबसे पहले मैंने गैस पे एक कड़ाई रखी है अब जिसमें हम घी से अच्छे से ग्रीसिंग करेंगे पहले जिससे की हमारा दूद चिपकता नहीं है अब हमने इसको अच्छे से घी से ग्रीस कर लिया है अब हम इसमें दूद डालेंगे मैंने यहाँ पे देर लीटर फुल क्रीम दूद लिया है अब इस दूद में हम उबाल आने देंगे पहले और इसको लगतार चलाते रहेंगे जिससे इसमें मलाई ना जम्या अब हम इसमें पहले बॉइल आने देंगे और इसको बॉइल आने तक हलका हलका हम कल्ची से चलाते रहेंगे जिससे इसमें मलाई ना जम्या अब देखिए इसमें बॉइल आ गया है अब हम इसको दीरे दीरे जो है चलाते रहेंगे लगतार बीच बीच में आप छोड़ भ अब देखिए दूद हमारा अच्छे से गाडा हो गया है ये करीब थाफ रह गया है और किनारे से भी इसके बहुत कम चिपका है दूद कि हमने पहले से घी से ग्रीसिंग कर दी थी और मैंने इसे हाइ मीडियम टू हाइ फ्लें पे ही दूद को पकाया है अब हम गया स्ट्रो क देखिए मैंने जूस नीबू का निकाल लिया है ये करीब एक टेबिल स्पून होगा अब इसमें हम थोड़ा सा एक टेबिल स्पून पानी एड़ कर देंगे अब हम ये रस इस दूद में दीरे-दीरे डालेंगे और इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे करीब 30 सेकंड के लिए अब हम इसको दीरे-दीरे चलाएंगे जिससे की इसमें अच्छे से दाने पड़ सकें तो कि आपने देखा होगा कि मिठाई में दाने पड़े हुए होते हैं अब हम इसको दो-तीन मिनट के लिए ऐसे चलाते रहेंगे अब देखिए इसमें कितने अच्छे दाने पड़ने लगे हैं अब हम इसको लेकिन और गाड़ा करेंगे अब देखिए एकदम गाड़ा हो गया है अब हम इसमें डालेंगे चीनी जो कि मैंने 3-4 कप ली है चीनी अब इसको अच्छे से मेल्ट होने देंगे और लगतार चलाते रहेंगे अब चीनी हमारी मेल्ट हो गई है अब हम इसमें डालेंगे एक टेबिल स्कून घी अब इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे और गाड़ा होने देंगे सभी चीजों को ऑट देखें लगतार चलाते हुए हमने यह के मीडियम कर दी है और यह लगतार गाड़ा होने लगा है अभी हम इसे लगतार चलाएंगे जब तक मिश्रण हमारा गाड़ा हो रहा है हम एक बर्दन लेंगे किनारों के इसे एकदम नुख़ेशसे करते हैं, improv क्याओ मां वाल क्या प्रद्धान का देंगे, अब इसको नहीं अब दंगे को त्रड़ी कि बड़ाई को कि अब अब आपि美味 녹ल तो अब दाल को हम इस बर्तन में डाल देगे अब हम सब्किल चैट कर लीगे देखिए यह अच्छे से इक्वल हो गया है इसको सेट कर दिया है मैंने अब हम इसको एक धकन की मदद से इसको अब हम इसे एक गरम कपड़े से ढख के तीन से चार घंटे के लिए रख देंगे जिससे गर्माई आने पर यह अच्छे से जम जाता है अब हम देख लेते हैं अब हमें तीन घंटे से इसको जादा ही हो गया है रखे हुए इसको चेक कर लेते हैं देखिए यह अच्छे से लग रहा है सेट हो चुका है हम थोड़ा सा नाइव डाल के देखते हैं इसको साइट से निकाल लेंगे पहले हम अब ही हम इसे गैस पे करीब पांच से से के लिए नीचे से गरम कर देंगे जिसे यह असानी से निकल सके देखिए मिलकेक हमारा एकदम तयार हो गया है अब हम इसे काटेंगे आप छोटे बड़े पीस जिस स्टाइस से भी आपको पसंदो आप काट सकते हैं यह बहुत ही अच्छा बना है और बहुत ही दानेदार बना है इसका कलर भी देखिए कितना अच्छा है डबल शेट का अगर आपको मेरी रेसेपी पसंद आई तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कीजेए अगर आपने मेरे चैनल को अल्रेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो आप बेल आइकन दवाईए जिससे मेरे आने वाली रस्पीज का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे है थैंक यू